नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। एक्सिस बैंक के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आ चुके हैं। जैसे रिजल्ट्स आ रहे हैं वैसे ही स्टॉक मार्केट्स उस पर रिएक्ट कर देता है। अच्छे रिजल्ट्स आते हैं तो तेज़ी देखने को मिल रही है, लेकिन जनरली फिलहाल हमें stocks में गिरावट ज़्यादा देखने को मिल जाती है। स्टॉक के रिजल्ट्स आते हैं और तुरंत ही स्टॉक हमें लुढ़कता हुआ नजर आ जाता है। और एक्सिस बैंक में भी सिचुएशन फिलहाल तो कुछ वैसी ही दिखाई दे रही है। प्रॉफिट हमें बहुत ही ज़्यादा गिरता हुआ नजर आ रहा है, प्रोविजंस भी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में स्टॉक में क्या करना चाहिए, क्योंकि ऑफकोर्स एक्सिस बैंक एक निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है, बहुत ही बड़ी बैंक है, तो क्या बाइंग की अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी चाहिए या नहीं, उसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। तो हम देखने वाले हैं एक्सिस बैंक के स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट, जहां पर सारे फिगर्स रुपीस इन लैक्स में दिए गए हैं। तो इंटरेस्ट अर्न्ड के बारे में बात करें, जो कि इसकी मेन इनकम भी होती है, तो आप देख पाएंगे 15,498 लैक्स की इनकम हमें इंटरेस्ट में दिखाई दे रही है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले नीचे है और साथ ही साथ पिछले साल के मुकाबले भी हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। अगर बात करें इसके टोटल इनकम के बारे में, तो टोटल इनकम 19,274.39 लैक्स की हमें दिखाई दे रही है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले नीचे जा रही है और साथ ही साथ पिछले साल के मुकाबले भी गिरावट देखने को मिलती है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस दोनों में ही गिरावट देखने को मिल रही है। कोई बहुत ही बड़ा फॉल हमें टोटल इनकम में देखने को नहीं मिला है, लेकिन गिरावट जरूर देखने को मिल रही है, जो कि हमें यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो 6,095 लैक्स का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छी खासी गिरावट दिखाई दे रहा है। और अगर बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस के बारे में, तो यहाँ पर हमें बढ़त देखने को मिल जाती है। अब प्रोविजनिंग के बारे में बात करें तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर होता है। बैंक्स को जब भी हम स्टडी करते हैं तो प्रोविजनिंग को देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है और फिलहाल तो ये और भी कुछ ज़्यादा ही ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डर बना हुआ है बैंकिंग इंडस्ट्री पे कि यहाँ पर प्रोविजनिंग बहुत ही बढ़ानी पड़ेगी। एनपीएस की सिचुएशन फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि आरबीआई के ऐसे नॉर्म्स है, लेकिन आगे सिचुएशन खराब हो सकती है क्योंकि कोविड के कारण कई बिजनेसेस पर बहुत ही बुरा इंपैक्ट पड़ा है। स्पेशली जो छोटे बिजनेस है वहां पर बहुत ही बुरा इंपैक्ट हमें पड़ता हुआ नजर आता है। तो प्रोविजनिंग 4604 हुई है, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी ऊपर है और साथ ही साथ ऑफकोर्स पिछले साल के मुकाबले भी ये नंबर हमें ऊपर जाता हुआ नजर आता है। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें तो नेट प्रॉफिट एकदम से स्लाइड होता हुआ नजर आया है। आप देख पाएंगे हमें कितनी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। 1116 का यहाँ पर नंबर हमें दिखा देता है, जो कि तेज़ी से नीचे जाता हुआ नजर आया है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 36% की गिरावट देखने को मिली है। जब मैं ये बीएसई से डाउनलोड करने गूगल पे गया तो मैंने देखा कि यहाँ पर एक्सिस बैंक का जो प्रेडिक्शन किया जा रहा था कि 30% प्रॉफिट वाई ओ वाई ऊपर जाएगा और कहीं पर तो मैंने ये भी देखा कि 80% भी ऊपर जा सकता है, ऐसी यहाँ पर अंदाज़ा लगाया जा रहा था।
तो ऐसी सिचुएशन में मार्केट के एक्सपेक्टेशन से अगर थोड़ा सा भी कम आ जाता है तो मार्केट तुरंत ही उसे फैक्टर इन करती है और स्टॉक में गिरावट आ जाती है। और यहाँ पर तो सीधा थर्टी परसेंट अपसाइड से थर्टी परसेंट का डाउन साइड देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल प्रॉफिट में यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिली है, चाहे वो ईयर ऑन ईयर बेसिस हो और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी थर्टी परसेंट के आसपास की गिरावट तो देखने को मिली जाती है। तो नेट प्रॉफिट का नंबर यहाँ पर अच्छा हमें दिखाई नहीं दे रहा है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो सिचुएशन है स्टेबल ही दिखाई दे रही है, ज़्यादा चेंज यहाँ पर हमें दिखाई नहीं देता। एनपीएस के बारे में बात करें तो जो ग्रॉस एनपीएस है वो 3.44 है, जो कि हमें कम ही दिखाई देंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि फिलहाल आरबीआई के नॉर्म्स ही ऐसे हैं। और परसेंटेज ऑफ नेट एनपीएस के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन सेम दिखाई दे रही है, लेकिन रिटर्न ऑन एसेट्स आप देख पाएंगे डिटोरिएट होते जा रहे हैं। पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी यहाँ पर रिटर्न ऑन एसेट्स कम हो चुके हैं और पिछले साल के मुकाबले वाई वन बेसिस पे भी अच्छी खासी गिरावट हमें रिटर्न ऑन एसेट्स पे दिखाई दे रही है, जो कि ऑफकोर्स एक अच्छी बात नहीं है। ऑलरेडी इसका जो नंबर है वन के नीचे ही दिखाई देता है, तो यहाँ पर कोई अच्छी सिचुएशन फिलहाल तो दिखाई नहीं दे रही है। तो ओवरऑल जो रिजल्ट्स है थोड़े से डिसअपॉइंटिंग ही दिखाई देते हैं, प्रोविजनिंग ज़्यादा करनी पड़ी है और इसी के कारण नेट प्रॉफिट में ज़्यादा गिरावट भी देखने को मिल रही है। जैसे बंधन बैंक में भी हमने देखने को मिला था, बंधन बैंक के जब रिजल्ट्स आए थे तो वहाँ पर भी प्रॉफिट में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली थी, वहाँ पर भी प्रोविजनिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका था और उसके चलते आपने देखा कि स्टॉक में कैसा रिएक्शन देखने को मिला, कैसी गिरावट देखने को मिली। हालांकि इसे हम टोटली बंधन बैंक से कंपेयर नहीं कर सकते, उसका रीज़न है कि बंधन बैंक जहाँ पर ज़्यादा फोकस करता है ईस्ट साइड पे, वहां पर इलेक्शंस आ रहे हैं और इलेक्शंस में कई बार लोन वेवर के बारे में बात हो रही है, इसके चलते ज़्यादा प्रेशर बना हुआ है। इसलिए डायरेक्ट कंपैरिजन तो ऑफकोर्स नहीं होगा, लेकिन कुछ कंपैरिजन वहां पर भी कर सकते हैं। नेट प्रॉफिट में वहां पर भी गिरावट थी और प्रोविजनिंग में वहां पर भी बहुत ही बढ़ोतरी देखने को मिली थी और इसी सेम सिचुएशन axis Bank में भी हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। स्टॉक के बारे में चर्चा कर लेते हैं। एक लार्ज कैप स्टॉक है, बड़ी बैंक है, दो लाख करोड़ की मार्केट कैप है, 632 का लास्ट रेट प्राइस है जो कि ऑलरेडी चार परसेंट नीचे है। अगर इसके रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में बात करें तो वन मंथ में 6.5% की तेज़ी दिखा चुका है। वन ईयर के बारे में बात करें तो 11% के करेक्शन पे अवेलेबल है। फाइव ईयर्स के बारे में बात करें तो 58% के पॉजिटिव रिटर्न स्टॉक ने बना कर दिए हैं। की मैट्रिक्स के बारे में बात करें तो वैल्यूएशन इसका पी रेशियो के बेसिस पे महंगा दिखाई दे रहा है, 95 है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कई बार बताया है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में प्राइस टू बुक रेशियो ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। 2.14 का प्राइस टू बुक रेशियो है जो कि सेक्टर के साथ ही चलता हुआ नजर आता है। जैसे अगर बात करें कंपनी के प्रोफाइल के बारे में तो जैसे कि हम सभी को पता है बैंकिंग प्रोडक्ट्स का कामकाज है, रिटेल बैंकिंग, कॉर्पोरेट बैंकिंग में ये कामकाज करता है, अदर बैंकिंग बिजनेस में हमें ये दिखाई देता है। रिटेल बैंकिंग में भी अच्छी पकड़ इसकी हमें दिखाई देती है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो रेवेन्यू आप देख पाएंगे लगातार ऊपर जा रहा है, उसमें कोई डाउट नहीं है। लगातार कंपनी रेवेन्यू तो बढ़ाती जा रही है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी सस्टेन नहीं कर पाती। 3.95 थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट था 2017 में, जो कि 2018 में तो बहुत ही कम हो गया, वापस बहुत ही बढ़ गया था और वापस 2020 में गिरावट देखने को मिल गई। तो प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर हमें सस्टेन दिखाई नहीं दे रही है, जो कि आपको इसके चार्ट्स पर भी दिखाई देगा।
सस्टेनेबल ग्रोथ यहाँ पर हमें जनरली एक्सिस बैंक में चार्ट पर दिखाई नहीं देती। आज के डिलीवरी परसेंटेज के बारे में बात करें तो 39% की स्ट्रॉन्ग डिलीवरी हमें चार्ट में फिलहाल तो दिखाई दे रही है। तो आप देख सकते हैं अच्छी रैली हमें स्टॉक में देखने को मिली है। 400 के लेवल से स्टॉक भागता हुआ ऊपर आया है, 700 के लेवल तक हमें ये स्टॉक जाता हुआ नजर आया है। बैंक निफ्टी में भी अच्छी रैली देखने को मिली थी जहां पर इसने पार्टिसिपेट भी किया है। लेकिन जैसे दूसरे बैंक हमने देखे हैं, एच डी एफ सी हो गया या कोटक हो गया या आई सी आई सी आई भी हो गया, वो अपने प्री कोविड लेवल्स पर पहुँच चुके हैं, लेकिन एक्सिस अभी तक हमें पहुँचता हुआ नजर नहीं आया है। और इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में भी हमें पता चल ही जाता है कि क्यों नहीं पहुँचा है। फंडामेंटल्स में भी ऑफकोर्स फ़र्क तो दिखाई दे जाता है। अगर करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो स्टॉक हमें वीक होता हुआ नजर आ रहा है, अपने 50 डेज के मूविंग एवरेज के आसपास आ चुका है, 20 डेज का मूविंग एवरेज ऑलरेडी तोड़ दिया है। अगर बात करें इसके इंडिकेटर्स के बारे में तो मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर 57 है जो कि वीक हो चुका है। अगर बात करें आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का नंबर 45.86 है, यहाँ पर भी वीकनेस बनी हुई है। ऑफकोर्स निफ्टी भी गिर रहा है, मार्केट ओवरऑल हमें डाउन साइड दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर भी गिरावट तो होनी है। बियरिश क्रॉसओवर का निर्माण भी हो चुका है। अगर बात करें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड की तरफ जाता हुआ नजर आता है। लोअर बैंड 616 का लेवल है, मीडियन 657 का है, अपर बैंड 699 का लेवल है। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करें तो पिवट लेवल 608 का लेवल है। पिवट रेजिस्टेंस जो इसे फेस करना पड़ा वो 676 का है, वहां पर ऊपर तो गया था लेकिन सस्टेन नहीं हो पाता था। सपोर्ट के बारे में बात करें तो 580 और 540 का दो पिवट सपोर्ट हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके ऑल टाइम चार्ट पर मैं आपको लाना चाहूँगा जहां पर क्लियरली हमें पता चलता है जो ग्रोथ कोटक महिंद्रा बैंक जैसी जो बैंकिंग इंडस्ट्री में हमें दिखाई देती है, H D F C bank में दिखाई देती है, वैसी सेम सिचुएशन हमें यहाँ पर दिखाई नहीं देती है। जनरली स्टॉक में कई बार स्ट्रगल्स हमें देखने को मिल जाता है। 2015 के बाद आप देख पाएंगे कई बार स्टॉक को हर्डल फेस करना पड़ा। जो छः सौ रुपये का current market current market price है उसके आसपास कई बार स्टॉक जाता था, लेकिन वापस उसमें गिरावट ही हमें देखने को मिल जाती थी। तो फिलहाल जो स्टॉक का प्राइस है सिक्स थर्टी थ्री के आसपास, उस टाइम आप देख पाएंगे कि ये लेवल जो डिमांड का लेवल बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर सप्लाई जनरली बढ़ जाता है, यहाँ पर रेजिस्टेंस बहुत ही बड़ा है। जनरली जब भी स्टॉक इस लेवल के आसपास आता है तो स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल जाती है। इस लेवल से जब भी स्टॉक में गिरावट हुई है तो कम से कम 550 के लेवल्स तो हमें स्टॉक में देखने को मिल ही जाते हैं, जो कि मैं आपको नोट करने को कहने वाला हूं। अब यहाँ पर ऐसी सिचुएशन में पोजीशंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो मेरा मानना है बैंक बुरी नहीं है, आप इसे कंटिन्यू होल्डिंग कर सकते हैं। लेकिन फर्स्ट चॉइस अगर रहेगी तो ये मैं कहूँगा कि आपको फर्स्ट चॉइस एक्सिस बैंक नहीं रखनी चाहिए। इससे कहीं ज़्यादा बेहतर फंडामेंटल्स हैं एच डी एफ सी बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक को, तो वहाँ पर आप स्टडी करने के बाद इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। फर्स्ट चॉइस में मेरे हिसाब से ये बैंक आपके Portfolio में नहीं होनी चाहिए। बाकी लास्ट डिसीजन तो हमेशा आपका ही रहने वाला है।
जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आए हैं ऑफकोर्स थोड़े से डिसअपॉइंटिंग हमें दिखाई दे रहे हैं। मार्केट कैसा रिएक्ट करती है तो हमें कल पता चलने ही वाला है और आज भी ऑलरेडी हमें गिरावट तो इसमें देखने को मिल चुकी है, जो कि सेंटीमेंट भी काफ़ी हमें वीक देखने को मिला था, उसके चलते भी हुई थी। तो ओवरऑल हमें इसके रिजल्ट्स जो आए हैं वो थोड़े से बुरे ही दिखाई दे रहे हैं। इसमें जो प्रोविजनिंग का बढ़ना है, नेट प्रॉफिट का तेज़ी से गिरना हमें दिखाई दे रहा है, सिचुएशन थोड़ी सी गंभीर ही दिखाई दे रही है। लेकिन मेरा मानना है बैंक का जो कामकाज है, जो लेवल पे ये बैंक काम करता है, जितनी बड़ी ये बैंक है और इसका जो रिटेल पे भी अच्छा फोकस हमें दिखाई देता है, तो ओवरऑल इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। अगर आपको ये नीचे के प्राइसेस पे दिखाई देता है, जनरली मैं आपकी अपनी बात कर रहा हूँ, मैं आपको ये फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि आप भी इसी स्ट्रैटेजी को फॉलो कीजिए, लेकिन जनरली जब भी एक्सिस बैंक में कुछ ज़्यादा ही गिरावट आ जाती है, कुछ ज़्यादा ही नेगेटिव न्यूज़ के कारण या फिर कुछ कोई रीज़न के कारण स्टॉक कुछ ज़्यादा ही नीचे आ जाता है, तो वहाँ पर मैं इन्वेस्टमेंट करना पसंद करता हूँ जब इसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो हमारे फेवर में होता है। तो यहाँ पर मैं आपको वॉच लिस्ट पे लगा कर रखने को कहूँगा, क्योंकि ओवरऑल बैंक का जो कामकाज है बहुत ही बड़ा है, बहुत ही अच्छे इसके हमें फंडामेंटल्स भी इसके साउंड हमें दिखाई देते हैं। कंपनी में सिर्फ बुरी बात है ऐसा नहीं है, कंपनी ने आपको पता होगा फिलहाल मैक्स लाइफ इंश्योरेंस में अपने स्टेक को भी बढ़ाया है, तो कंपनी अच्छा कामकाज कर रही है, अच्छा हमें इसका जो सर्विसेज भी हमें काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं। मैं पर्सनली इसका यूज़र भी रहा हूँ। तो ऐसी सिचुएशन में मेरा मानना है अगर स्टॉक में गिरावट देखने को मिलती है तो यहाँ पर बाइंग के बारे में सोचा जा सकता है। और जिस हिसाब से मार्केट का सेंटीमेंट बना हुआ है, जिस हिसाब से इसके रिजल्ट्स आए हैं, उस हिसाब से 550 के लेवल्स रीचेबल टारगेट हमें दिखाई दे सकते हैं। 550 पर इसका 200 डेज का मूविंग एवरेज भी बनकर आता है, तो यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है, अगर आप स्टॉक को बाय करने के बारे में सोच रहे हैं, अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना पसंद करते हैं, तो 550 का लेवल एक अच्छा लेवल हो सकता है एक्यूमुलेशन करने के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए भी स्टॉक बुरा नहीं है, लेकिन फर्स्ट चॉइस नहीं होनी चाहिए, बस उतना कहना चाहूँगा। तो 550 के लेवल से आप बाइंग इनिशिएट करने के बारे में सोच सकते हैं और जब भी इसमें गिरावट देखने को मिले तो आप यहाँ पर बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अप्लाई कर सकते हैं और इसे अपने Portfolio में ऐड कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अपना Portfolio हमसे रिव्यू करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.